वाट्सअप ट्वेल्टीज तो करते हैं आज की क्लास शुरूर क्योंकि आगया आपका अकाउंट का गुरूर। आज हम करने जा रहे हैं अपना चाप्टर नंबर टू गुडविल। गुडविल यह वर आपने अकसर सुनके रखा होगा जिसे हम आम भाशा में बोलते हैं रेपिटेशन आज मेरे कोशन है आपसे कि आपने कभी सोचा है हम किसी भी फिर्म या किसी भी बिजनस की रेपिटेशन को पैसो में ना आप सकते हैं आपने से कई शुरूर्ट का अंसर आएगा येस और कई का अंसर आएगा नू आज हम आपको यही सिखाएंगे कि किसी भी फिर्म की रेपिटेशन को यानि गुडविल को हम पैसों में कैसे मेजर करते हैं गुडविल इसको आम भाशा में हम रेपिटेशन बोलते हैं वैसे होता क्या है गुडविल के अक्शल डेपिटेशन है गुडविल इस दा वैल्यू ऑफ टी रेपिटेशन ऑफ फर्म विच अनेबल इट तो अर्न हायर प्रॉफिट इन कंपैरिजन दा अधर प्रॉफिट बाइदी अधर फर्म इन सेम बिजनस मतलब गुडविल इस दा वैल्यू अफ गुडविल क्या है उस रेपिटेशन की वैल्यू है जो एक फर्म की है जिसकी वज़े से वो क्या कर पा रही है दूसरी पर्म से यानि वो बिजनस जो सेम लाइन में है उनसे ज्यादा प्रॉफिट अर्न कर पा रही है यानि किसी का ब्रैंड नेम इन कंपारिजन तू दा प्रॉफिट अर्ण बाइ अजर्फ फर्म इन विजनस के कंपरेटिव एंग ग्जांपल लेता हूं चोटा सा जिससा हम लेक्सर देखा होगा घर के आसपास एक छोले बटूरे की दुकान है दिली वाल च्ब्रेट चोले बटूरे और एक खल दीरा प्राइब के चोले बठो रहे हैं तो आप से प्रैक्टिकली पूछता हूं आपके अकॉर्डिंग आफ्लाइन स्टुडिंट्स की बात कर रहे हूं आपके अकॉर्डिंग बेटर कौन सा है किसकी ब्रैंड वैल्यू जादा होगी आपके आसपास लोकल या प्रैक्टिकली सब का अंसर अल्दी राम याएगा क्यों उसका ब्रैंड नेम है उसकी रेपिटेशन है और आज इस चैप्टर में इसी की हम बात करेंगे कि उसकी रेपिटेशन को में पैसों में कैसे ना पे बोलो बटा बात समझ आई व Mooi Okay तो Goodwill वैसे क्या है विड्री हमारे एक इंटैंजिबवब ईसे होती है indebrand इंटैंजीबव और यहाद रियाद किसी को क्या होती है करेक्ट हमाना उसर रहा है विच एक simple language में बोल रहों क्या बोलती है एकस्पेक्टेड फ्यूचर प्रॉफिट वैसे पूरा नाम है प्रेजेट वैल्यू और प्रेजेट वैल्यू और एकस्पेक्टेड फ्यूचर प्रॉफिट मतलब आम बाशा में आप अपने ब्रैंड की वज़ेस से कितना प्रॉफिट फ माल लो कोई person आता है में पास उसको जॉइन कराने से यानि उसको अपनी फर्म में एड्मिट करने से लेट सपोज मेरी इंकम जो है दस लाग रुपे बढ़ सकती है तो दस लाग रुपे उसकी क्या हो गई गुडविल बोलो बात समझ आई है ओके अचा अब बात करते है टाइपस अफ गुडविल हमारी दो टाइप की गुडविल होती है बटा पहली होती है सेल्फ जेनरेटिड गुडविल पहली क्या होती है बटा सेल्फ जेनरेटिड गुडविल दूसरी होती है purchase goodwill दूसरी purchase goodwill तो यह self generated क्या होती है, self generated मतलब अपनी value को अपनी value को खुदी ना अपना इंदी भाषा बोलू, दूसरी भाषा अपनी value को खुदी measure करना है, दिल्दी भाषा क्या बोलते है value को सोच लो समझ गए? अपनी value खुदी measure करना है just like अपना paper खुद चेक करना भही मैंद क्या करूँगा अपने paper को पूरा number दूँगा नहीं दूँगा अब एक बात बताओ अपना paper खुद चेक करना क्या यह valid है क्या यह होनी चाहिए चीज़े practically बोलो नहीं ना तो उसी तरह एक point बतादू मैं हमारा AS26 accounting standard number 26 intangible asset का intangible asset का मना करता है self generated goodwill को books में record करने से यानि self generated goodwill cannot be recorded in books क्या नहीं करी जा सकती बटा books में record नहीं करी जा सकती अब आपको एक्जामपल दे तो NTA का आपको पताव इसकाम हुआ है बड़ी मजदा चीज है NTA में स्काम करने वादी लगा चेर्मेन उसी को यह चेकिंग आपको बोलो इसको वर्ड बोलना चाहिए investigation investigating officer बनाया गया यानि जिसके उपर इज़्दाम है जो चोर है उसी को क्या बना दिया गया अब खुद बताव वालिड है नहीं न तो उसी तरह self generated goodwill भी वालिड नहीं है बोलो point clear record नहीं करी जाती बुक्स में purchase goodwill क्यों होती है purchase goodwill यानि मैंने किसी firm या किसी business को खरीद लिया अगर मैं किसी business को खरीद दूँगा तो उसका brand name भी क्यों होगा मेरा होगा नहीं होगा आप ध्यान सुनना माल लो किसी business की जो worth थी 10 लाग थी किती नी बड़ा 10 लाग थी और मैं उस business को 13 लाग रुपे में खरीद रहा हूँ कितने में मैं 3 लाग रुपे फालतू किस बात के दूँगा sorry किस के दूँगा बटा उसके goodwill उसके brand name के जो मैंने 3 लाग रुपे फालतू दिये इससे हम बोलेंगे purchase goodwill क्या बोलेंगे बटा purchase goodwill क्या यह बुक्स में रिकॉर्ड हो सकती है हाँ accounting science 26 कहता है कि purchase goodwill can be recorded in books बोलो बटा बात समझाई एक डाउट आये बता यह क्या डाउट है तीन लाग रुपे से goodwill कैसे आएगी यह थोड़ा example देकर समझाओ एक example लेते हैं छोटा सा लेंट से आप किसी इसका business करना चाहेंगे बटा ओके छोले वाटूरे हल्दी राम के क्या हल्दी राम के छोले हल्दी राम का मामले आउटलेट खरीद रहे या कुछ ब्रैंड खरीद लेट सबोस अल्दी राम के पास let's suppose assets है मेरी 50 कि कितने की 50 लाको अर्लाइव है 10लाग की कितने की बड़ा 10 लाक तो यह अनिसके brand की वस्रकित लॉर्ट कि अपॉंप किनी हुई 40 q तो एखने चालिस लाक के इसके वर्थ है स्वेड़ा हीरत अब goodwill हमारे कैसे कैसे measure होती है इसके methods क्या है चार methods होते बैसिकली average profit method, super profit method, weighted average profit method, फिर आता है capitalization method इसमें भी दो variety है, average profit capitalization method, super profit capitalization method, count तो 5 बन जाएंगे, 1-2-3-4 पाँच, वन बावन सारे पढ़ेंगे तो सबसे पहले बात करते हैं average profit method की आई ये average profit method इसके तरूम goodwill कैसे calculate करते हैं देखे स्टेप number one सबसे पहले हम निकालेंगे average profit calculate average profit calculate average profit कैसे निकालते हैं profit देहिए average profit के लिए क्या करो total profit total profit upon May number of years step number two goodwill is equals to average profit into number of years purchase goodwill into sorry average profit into number of years purchase एक word आता है number of years purchase यह क्या होता है number of years purchase मतलब मैं किसी का brand name कितने time तक के लिए ले रहा हूं मालो अभी हर्सेबर ने example दिया हमने example लिया था कि यह बच्चा मारा क्या कर रहा है 45 फाइव लाक रुपीज दे रहा है मालो तीन साल के लिए देता है कितने साल के लिए तीन साल के लिए तीन साल के लिए तीन साल तक आपका नाम मैं यूस करूंगा so that is called number of years purchase कि आप किसी का नाम कितने साल के लिए खरीदना चाहते हो बोलो बात समझ आई ओके इसका step है average profit का अब कोशन करें है कोशन के तुप अच्छा समझ आएगा अब इसके लिए स्टार्ट करते हम कोशन नमबर थ्री 2021-22 एडिशन टी एस गेवाल का यह कोशन कोशन पढ़िया क्या कहता है एक ताल्कुलेट वैल्य ओफ गुडविल ओन दब बेसेज ऑप थ्री यह परचेज ऑफ आवरेज प्रॉफिट अप दिम प्रिसीडिंग फाइव यह वह कोशन पढ़ लो दन चैल्कुलेट वैल्य ओफ गुडविल बिट गुडविल निकालनी है ओन दब बेसेज ऑफ थ्री यह परचेज त्री यह परचेज यानि नमबर आफ यह परचेज कितना थी तीन साल की परचेज ले रहे हैं और आवरेज प्रॉफिट अप्रिसीडिंग फाइव यह और और आवरेज पॉफिट कितने साल का निकालना हैं बेटा फाइब फाइव यहस पिषले पांच साल के अवरेज परफेट निकालना आओ कर दें तो सबसे पहला काम होते हैं बैटा एवरेज परॉफिट कियसे से निकालूँगा इन सबका अवरेज करना है 814,18,8K ैवी डि लाक्स प्लस 18 लाक्स माइनस 4 लाक्स प्लस 13 लाक्स अपॉन में कितने साले बेट है टोटल? 5 तो कितना बेट है आपका? 8 लाक प्लस 15 लाक प्लस 18 लाक्स माइनस 4 लाक्स प्लस 13 लाक्स 50 लाक्स बना यानि आजगा 10 लाक्स अब गुडविल के लिए कितने साल की परचेज है? 3 साल की तो 10 lakhs into 3 यानि 30 lakhs, बोलो, point clear, ठीक है, ये कोशन है, कोशन नम्मर 3 ट्रागे के दिखा हो right now, ये आपकी बुक का कोशन है, इसमें मैं हलका सा चेंज कर रहा है, दियान से देखिए, मैंने आपके क्या करा, for this purpose, goodwill is to be valued at 400%, कितना परसन कर दिया, 400%, एक बोग कोशन अटेम करो right now, हांजी students, कोशन दिया था मैंने, जारता सुडेंस का 100 रुपीज का difference आ रहे है, उसका reason है, आपने कोशन ध्यान से रीट नहीं करा, आए ये कोशन पढ़ते हैं, क्या कहता है, पूरव and पूरवी are partners in a firm, sharing profits and loss in the ratio of 2 to 1, okay, पूरव पूरवी partners, they admit perv, for one for share, वो पर्व पल आ रहे है, on first chapter, 2024, हमारा इसने भी कोई वास्ता नहीं, इस chapter में, यहां से पढ़ना, for this purpose, goodwill is to be valued at 400% of the average annual profit of previous 4 or 5 years, whichever is higher, ध्यान से पढ़िये, goodwill is to be valued at 400%, goodwill कितने पे value कुन नहीं बिटा, 400% पे, right, किसका, average annual profit of previous 4 or 5 years, किसका है, profit लेना है, पिछले 4 या 5 साल का profit लेना है, whichever is higher, पिछले 4 या 5 साल का average profit, जो उनसा जादा है, उसको consider करना है, बात समझा ही है, अब यही चीज़ बताने वाले है, यहाँ गलती क्या होती है, पहले तो बच्चा, average profit 4 या 5 साल का निकालेगा, नहीं, गलती से निकाल लिया, तो वो भी गलत लेगा, कहते, मैं बात करना पहले, average profit of previous 5 years, पिछले 5 साल, कौन-कौन से बिटा, 14,000, 15,500, 10,000, यह, यह, चारो है न, 14,000, plus 15,500, plus 10,000, plus 16,000, plus 15,000, upon में 5, क्या होदेगा, 14,000, plus 15,500, plus 10,000, plus 16,000, plus 15,000, यह आएगा सीधा, 14,100, आप इसे काई सुने सीधा इसको ले लिया होगा, जल्द बाजी कर दी, average profit of previous 4 years, पिछले 4 साल, जब मैं पिछले 4 साल बोलूँगा पिटा, मिरे को यह बताओ, पिछले 4 साल कितने बच्चों ने लिया, ओके, कई सारे सुनेंस ने, बड़ वेट, आपने यह लिया होगा, एक, दो, 15,500, प्लस, 10,000, प्लस, 16,000, प्लस, 15,000, अपन में 4, अब इसका टोटल करते हैं, 15,500, एक मिनिट, माइनस, 4 इंग करते हैं, सीधा, यह आएगा, 14,125, अब खुद बताओ, बिटा, कौन साल पिक करूँगा, ओपर हैं नीचे, नीचे वाला, राइट, तो क्या होगा, एवरेश, प्रॉपिट ऑफ, पूर यह इस, हायर, काला पॉइंट, अब गुद विल के लिए, क्या बोला इस बार, क्या लिए ने बिटा, 400%, तो गुद विल इस इक्वल तू, 14125, इंटू में 400%, 56500, बोलो, पॉइंट लिए, चलिए, अब पहला पॉइंट लिए होगा, सबको, सेकिंड पे आते हैं, देखिए, हमारे बिजनस में, यानि जब हम अपना profit and loss account बनाते हैं, तो कई तरह के normal expense होते हैं, कई तरह के abnormal expense होते हैं, तो पहले तो आप यह बोलोगे, सरे, normal expense क्या होता है, और abnormal expense क्या होता है, किसी को idea है, normal abnormal क्या होता है, anyone, अजी, थोड़ इसी lagging आ रही है, उसे ठीक करते है, normal, normal मतलब business के regular expense, जो business में होते रहते है, abnormal मतलब accidental expense, abnormal का मतलब वो जो कभी कभार हो या unexpected हो, या जो regular पे ना हो, एक छोटा सा example, यह बता हो, business में rent देना, regular part है या irregular part है, regular, या main business का part है यह नहीं है, right, अच्छा, आग लग गई और loss हो गया, regular है या irregular है, irregular, यह normal हुआ, abnormal हुआ, abnormal, बोलो बात समझा गी, यह क्या हो गया, abnormal, तो एक बात जहां रखना, जब हम अपना average profit या profit calculate करते हैं, तो हमने abnormal gain, यानि incomes को क्या करना है, deduct कर देना है, क्या करना है मेरे बच्चा, deduct क्या है, minus कर देना है, और abnormal losses को क्या करना है, add back करना है, अगर normal हुआ, normal मतलब मेरा main business है, let's suppose, commission लेना, business का regular है या irregular part है, regular है, ज्यान रखना, business के अंदर commission, regular part है, sales करना, चलो यह बताओ, sales क्या होती है, regular, irregular, discount, regular, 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 right, तो हमने normal gains को क्या करना है, मेरे बच्चा, add करना है, ठीक है, इसको add कर देंगे, और normal loss को minus, abnormal को plus, यानि abnormal में उल्टा, normal में सीधा, मैं आपको सीधा सारे expense बता रहा हूँ, सारे expense और सारे income कौन-कौन सी normal आती है, कौन-कौन सी abnormal, ready, abnormal income क्यो होई, पहली, gain on sale of land, या gain on sale of asset, आपने माल लो कोई asset बेची और इस पर फायदा हो गया, normal, abnormal, abnormal, भई, main business का part है क्या है, यह बताओ, आपने, माल लो, scooter था, scooter बेची, 10 आर की चीज, 12 में बेच दी, main business income है, नहीं न, तो आप उसे क्या करेंगे, minus, इसके अलावा, investment income, investment समझते हैं, आपने, अपने business के अलावा कहीं और पैसे invest कर रहा हुए, let's suppose, मेरा business है, garments का, ठीक है, कपड़ा का business है, मैंने क्या कर रहा हुए, मैंने एक property लेके उसे rent पे चड़ा दिया, अब मेरे को यह बताओ, यह जो property से rent आ रहा है मेरा, यह मेरा main business का या other income है, other income है न, तो यह normal हुए, abnormal हुए, abnormal, बात समझा गी, इसके अलावा, income tax refund, income tax वाले हैं, उन्होंने हमारे income tax वापसी कर दिया, उमीद थी, income tax वाले पैसा वापसी करते हैं, नहीं थी, क्या हुए, normal, abnormal, abnormal, यह क्यों बता रहा है, आपके questions में है, ध्यान सब सुनना, माल लो, fire हुई, 10,000 का loss हुआ था, कितने का, 10 का, और मैं को insurance मिल गया, 12,000 या 8,000, insurance claim, तो यह भी normal income है, abnormal income है, abnormal, तो यह क्या, insurance claim received, यह, दोबारा, मैं आपको example दे रहता है, insurance claim मिलना, normal है, abnormal है, abnormal है, ठीक है, यह, चार points के लावा आपको 500 कोई पॉइंट नी गुमेगा, इसमें, abnormal losses क्या आते हैं, loss on sale of asset, 10,000 का scooter था, 8,000 में बेश दिया, 2000 का loss, normal abnormal, abnormal, इसके अलावा, loss by theft, और fire, आग लगी या चोरी हुई, यह क्या हुआ, abnormal, इसके अलावा, voluntary retirement compensation, voluntary retirement compensation क्या होता है, जब हम अपने किसी employee को बोलते हैं, कि भाई, एक काम कर, तु वक्त से पहले retire हो जा, माल लो मेरा को employee था है, आपको बदे retirement case 60 होती है, पर मैंने से 50 में बोल दिया, काम करो, sir आपने retire हो जाओ, मेरी company आपको इसे में afford नहीं कर सकती है, possible है या नहीं है, या आपकी इस company में ज़रूत नहीं है, कुछ भी हो सकता है, तो मैंने से बलाओ, आप क्या कर लो, retirement ले लो, advance में, एक बात बताओ, वो 10 साल पहले retirement ले रहे है, प्री में ले लेगा, या में को उसको कुछ pay करना होगा, तो जब वो retirement पहले ले रहता है, जो amount में को pay करना है, that is called voluntary retirement compensation, अब normal income में वैसे तुम्हारी क्या आती है, एक और आती है, इसमें investment income में लिख लो interest, year end receive, interest receive, year end receive, नॉर्मल में हमारी कुछ भी आ सकती है, जिसता let suppose commission sales, वैसे normal का कोई question है नहीं, जान नॉर्मल income हो, हाँ, normal loss एक बाद ध्यान रखके चलना, इंशॉरेंस पे करना, बिजनस का regular पार्ट है या irregular पार्ट है, रेगुलर है सबका गलत, इंशॉरेंस जहां से सनो बिटा, businessman अपने business को insure कराता है नहीं कराता, पते हैं बत किसी को, कि आप अपने stock तक को, आप अपने employees तक को insure करा सकते हो, तो उसके लिए जो इंशॉरेंस premium आप पे करते हो, that is called normal expense, इंशॉरेंस premium, हाँ, इंशॉरेंस claim receive करना है, वो regular रोज नहीं होता, यह रोज आप लग रहे हैं, रोज इंशॉरेंस मिल रहा है, बट आपका insurance रोज जा रहा है, या timely जा रहा है, वो आपके लिए क्या है, नॉर्मल, बोलो बात समझ आई, यह छोटा सा हिंट दिया मैंने आपको, question number 6 के लिए, मैं चाहँगो एक बार आप इसे try करें, चलो, question 6 देखते हैं, Tarang purchased Jyoti's business with effect from 1st April 2024, Tarang ने Jyoti का business खरी था, profits shown by Jyoti business for the last few financial years were this, profit Jyoti क्या दिखा रही है, देखो, 2022 में कितने का profit है, 1 lakh का, including an abnormal gain, इसमें क्या है बिटा, abnormal gain है, abnormal gain को क्या करते हैं बिटा, minus, abnormal को minus, 1 lakh 25,000 after charging an abnormal loss of 25,000, abnormal loss है, abnormal loss को क्या करना होता है, add, 2,024 में है, 1 lakh 12,500 excluding 12,500 as insurance premium on firm's property, 1,12,500 का है, 12,500 क्या है, insurance premium, insurance premium क्या होती है, normal या abnormal, normal, minus करूँगा या add करूँगा, minus, तो अब देखो कैसे करेंगे, मैं लिखूँगा यहाँ सबसे पहले profit, सबसे पहले लिखते हैं profits, फिर, यह भी डाल देते हैं, year, 2022, 23, 24, और यहाँ देखे, adjustments, कि मैं क्या चीज़ add कर रहा हूँ, क्या चीज़ subtract कर रहा हूँ, देखे, 1 lakh rupees है, 1 lakh rupee, abnormal gain है, 12,500, तो क्या करूँगा बिटा इसे, minus, minus 12,500, फिर अगले में 1 lakh 25,000, abnormal loss है 25 का, add, plus 25,000, अगला 1 lakh 12,500, insurance, insurance क्या होते हैं मेरी, normal, तो क्या करेंगे बिटा, minus 12,500, तो finally मेरा profit कितने काया, इसे हम बोलते हैं normal profit, यह कितने काया, 87,500, यह आगया 1 lakh 50,000, यह आगया 1 lakh rupees, 87,500 plus 1 lakh plus 1 lakh 50,000, 3 lakh 37,500, अब निकालते हैं average profit, 3 lakh 37,500, अपन में 3, 1 1 2 5 00, 1 lakh 12,500, अच्छा, calculate the value of firm's goodwill on the basis of 2 years purchase, कितने यह कि परचेस करनी है, 2 years, तो कितने हो जाएगी goodwill, 1 lakh 12,500 into में 2, 2 lakh 50,000, बोलो बटा, clear है confusion, ओके correction, कितना, ओके, my bad, it's 2,25,000, छोटी से correction है, goodwill आएगी 2,25, ओके, एक और question है, यह आप लोग करके दिखाएंगे अभी अभी, question number 8 right now, अब इसकी बात करते हैं, main point सीधा, year, 21, 31, 21, 22, 23, 24, profits कितने कितने के हैं, 80,000, 1,045, 1,060, and 2,00, अब adjustment कर देते हैं, abnormal loss of 20,000, abnormal loss से 20,000 दिमांग मत लगाना, क्या करू सीधा, plus, a fixed asset was sold in the year 2022, and 25,000 of gain was credited to P&L account, 25,000 का gain हुआ, abnormal gain, तो क्या कर दूँगा, minus, in the year ended 31st March, assets of the firm were not insured, assets insured नहीं कराई गई थी, insurance premium was not paid, rupees 15,000, 15,000 का insurance premium था, जो नहीं pay करा गया, basically, नजर अंदाजी, क्या बोलते हो से, carelessness, तो 15,000 का insurance premium नहीं pay करा, नहीं दिमांग मत लगाना, pay करा या नहीं करा, सीधे यह बताओ, insurance premium क्या होता है, normal या abnormal, normal, तो क्या करूँगा, minus, तो कितना बैठा है, normal profit, आए देखते हैं, पहले का आगया, अगले का, 1,020,000, अगले का, 1,045,000, अगले का, 2,00, कितना वा, 5,65,000, अब, average profit, 5,65,000, divided by 4, I'm sorry, 1, या आगया, 1,4, 1,2,5,0, अब, goodwill, कितने पह ले नहीं है, purchase of average, normal profit of, last 4 years, sorry, goodwill, was to be valued at, 2 years, purchase, कितने पह, 2 साल, तो goodwill, कितनी होगी, 1,4,1,2,5,0, into में 2, 2,8,25,000, अब बताओ, clear, अब, DK से कोशन में पिक कर रहा है, इसके नदे सीधा, में पॉइन पॉइंट डिसकर्स करेंगे, मैं चाहूँगा इसके नदे आप average profit निकाल ले, पर बाकी, sorry, normal profit निकाल लो, average की भी जगा, में पॉइन पॉइंट वह आता कि है, फिर तो आप पर कोशन हो जाएगा, वन में का टाइम देता हूँ, आव बटा, calculate goodwill of the firm on the basis of 3 years purchase, goodwill लेनी 3 years purchase पे, of average profit of last 5 years, last 5 years का average profit लेना है, आगे, the profits of the last 5 years were, profit कितने-कितने थे, देखिए, 4 lakh का था, main point, on 1st January 2016, a fire broke out, which resulted into a loss of goods of rupees, 3 lakh, आग लग लग यह 3 lakh के goods, जल गए, तो यह क्या हो गया, abnormal loss, क्या करूंगा, add back, अब एक बात सुनना, 1st January 2016, यहनि कौन सा year आएगा, कौन सा आएगा, 15-16 या 16-17, 15-16, 1st January 2016, यह close कब होगा, 31st March 2016, 31st March 2016, तो यहनि 31st March 2016 कब आएगा, 2015 2016 में, बात समझ आई, नहीं आई, आगे, तो क्या करूंगा, 3 lakh रुपे, add, claim of 70,000, was received from the insurance company, claim मिल गया, क्या कह रहाँ, एक मन रुकिये, plus, minus, minus 70,000, कितना ओगे आपका, एक मिनट, इसे कर लेते 130, तो 1 lakh 70, यह आ रहे 1 lakh 70, आगे, during the year ended, the firm received an unexpected, tax refund of Rs. 80,000, tax refund आगया, 31 March 18, यहनि कौंसा यह, 2017, 18, minus 80,000, 1 lakh 70, बाकी सारे यह, as it is, यह 4 lakhs का 4 lakhs, यह 5 lakhs, यह 1 lakh 60, इसके एक साल अपने आप कर देना, यह चला करी देते हैं, कितना कहां पर कह रहे हैं, 2016, 17 में, एक मेंडिक मेंडिक मेंडिक, अच्छा 1 lakh 50, मैंने गलती से 60 रिख दिया न, ओके, तो 4 lakhs, 5 lakhs, 9 lakhs, 9 lakhs, और, मैं खुद ही कर देता हूं, 4 lakhs, 5 lakhs, 1 lakhs, 70, plus 1 lakhs, 1 lakhs, 70, 13 lakhs, 90,000, average profit कितना बेड़ है, 13 lakhs, 90,000, divided by 5, 2 lakhs, 78, और, goodwill कितने क्यों जाएगी, 3 years purchase, 2 lakhs, 78, into 3, 8 lakhs, 34,000, यह था आपका पहला topic,